हेलो ट्रेंस मेरे डेजल ग्लासेस में आप लोग का बहुत बहुत फिर से नए सेसर में स्वागत करता हूँ तो यहाँ पे हम छत्तीगड समान द्धन को यहाँ पे जो मिक्स कोशन यहाँ पे कवर कर आ रहे हैं सब के आपके एक्जाम को देखते हुए चतीगड के कोई भी एक्जाम का आप प्रेशं कर रहे होगे प्यस्टीपरी होगया मेंस मेंस कवार्म भी मेंस स्टार्ट हो गशाओ तो हम फ्लेस अब आता है तो ^^और के कोई भी एक्जाम के आप त्यारी कर रहे होगे तो सबीपोर्टेंट सारा कुटेंट के लिए इंपोर्टेंट यहाँ पर रामगाड में इस्थी थे कौन से जिल अंतरगत आती है तो यहाँ पर रामगाड में सीता बेंगरा नाटे साल है साथी साथ आपका जोगी मारक गूफा है हाथी फोल सीता कून मैं पाड़ भूमने जाएंगो वहाँ पर हेल इस्टेशन बहुत दमंदिर वगरा बना है और यहाँ पर यहाँ पर मैं पाड़ को और किसलिए जाना जाता है च्छती गड़ का सीमला इसको कहा जाता है इसको छोटा तिबबत कहा जाती है यहाँ तो तिबबती सरना आर्थियों को 1922 में लोग को बसाया गा था यह जो है मान नादिक उद्गम यहीं से हुआ है ठीक है जी और यहाँ पर जल जली छेत रखा जाते है यहाँ पर दर्श कोशन आपके बार-बार एक याम में कोशन लगभव पी सजी में दो से तीन बार वियापाम अलग यहाँ से को शन आप पूछे गए हैं चली नेस कोशन देख लिए अगला पुस्ट देखते हैं अरन्यक का गुफा इस्तित है कोसम जोड़ी पहाड़ी में मंगलपूर के पहाड़ी में आपके कुपनसर के पहाड़ी में या अरहनपूर के पहाड़ी है उसमें तो मंगलपूर के पहाड़ी यह प्राचिन पहाड़ी है बस्तर जिला कंतरगत आती है ठीक है तो अरण्यक जुफागो है मंगलपूर के पहाड़ी बस्तर में आपका इसी थे ठीक है जी तरह का गुफा है ठीक है याद रखिएगा अगला पसंद देखते हैं सरगुजा जीला सरगुजा जीले की जीमर रेखा किस नदी को मानी जाती है रेणुका नदी कनहार पूलते हैं और इसको जो है रेणुका प्राचिन नाम है तो इसको जानते है ठीक है जी तो इसको जादर के आप सर्में रेखा नदी है तो रेखा सकते हैं तो सरगुजा जीले के जीमर रेखा कौन से नदी कहलाती है तो आपका रेहन नदी कहलाती है सरगुजा की जीमर रेखा कहलाती है अगर मैं रेहन नदी की बात करूँ इसका उद्गम कहां से हुआ है तो छोड़ी मतरिंगा पाड़ी अमरीका पूर तहसिल सरगुजा से यहां से इसका उद्गम हुआ है और विसर्जन जो है सोल नदी इसकी कुल लम्बाई है सर्गुजा सूरद्पूर बल्रामपूर प्रवाजशे तरह घुनगुटा मोर्णी महां सुर्या इसकी जो है जो है साय प्लेट है ठीक है और पुर्णी किसके तृषी तर्पी चलें अगला कॉशन देखते हैं कौरभा जीला कौरभा जीला जिल है कौन से नदी किनारे इस्थी थे अरपा नदी इंद्रवाती नदी हस् dull नदी या केलो नदी तिसका सी आपसन कर्येक्टर Kanstra हो जागा हस्दो यह इसको जो है apex द्भनलदी ही नदी किनारे आपका बसा हुआ है इसका ओरीजिन होता है यहां से जो आ olduğunu होती है ठीक है उत्गम होता है replayम में होता है तो तो महानदी में इसका जो है सिलाड़ी के आस पास यहां पर इसका हो जाता है इस कुल लंबाई के बाद करूँ कुल लेंध है कोरिया कोर्बा जानगी चांपा इसे जो इस चेत्र में जो इसका फ्लो होता है प्रवाज शेत्र है तांजिंग उतेंग गज अहिरान जटा संकार चोर नाई इसके प्रमुख सहायग नदिया है इसके तर्ट पे सहर कॉंपोल से बसा हुआ है इसके तर्ट पे पॉस्टल सिटी है इसको ठीक है याद रखिएगा हस्देव वांगो परियोजना जिसको हम मिनिमात परियोजना नाम से जानते उनी सो संडशाट में स्थापना किया गया है ठीक है कोर्बा में आपको बना हुआ है अच्छतिगर्ड की प्रिथम बहुत दीप बहुत देश परियोजना है सबसे उचा बांद यहां का 87 मेटर इसकी उचाई है ठीक है इसको याद रखिएगा अगला कुशन देखते हैं चलिए खोटा घाट बांध सुने होंगा जो है खोटा घाट जो बांध है किस नदी पेस्ती थे खारून नदी हस्दों नदी खारंग नदी या मनियारी नदी इसका आंसर आपको बताना है ठीक है बहुत बार बताया हूँ जब छत्ति गड़ के नदीयों को पढ़ आ था जैल प्रपात सिस में बता दिये था मैं कवर कर आ दिये था बहुत important question है तो छत्ति गड़ को खुटा घाट बंधा हूँ बांध जो है कहां हिस्त अगला कुशन देखते हैं खूटा घाट बांध जो है कौन से जीला में इस्थी थे बिलासपूर रायपूर दूर गया कोरबा भी जैस्ट बताया हूं यह जो है खूटा घाट जो बांध है बिलासपूर जीला कंतरगत आती है यहां पर आप जो रतनपूर अगर जाएंगे भूने तो रतनपूर जो जीला है रतनपूर जो दर्शनी स्थले है ठीक है वहां पर जाएंगे तो ज्यादा दूर वहां से लगवग तिन चार किलमेटर पड़ेगा वहां से तो वहां से बढ़िया खूटा घाट आपका बंदा हुआ है बना हुआ है बहुत है अच्छी नदी शिवनात नदी का उद्गम कहां से होता है पाना बरस की पहाड़ी नंदी राज चोटी से स्रिंगी परवत से या गड़िया पहाड़ से इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपसन करेक्ट आंसर हो जाएगा पाना बरस की पहाड़ी पाना बरस की पहाड़ी अं सबंबी नदी अपका सिवनाति नदी एठ को याद रखिए क्युश्ञाम के सबसे मघ समय समयन्द STEVE या अगर प्रवाइध शेद से बात को है वें नदी की तो राज्यावणगी दूर्ग इस तरह लगभग साथजिरों से पे प्रवाह होता है। इसके तरप पर वसे सहर, कुन-कुन सहत, दूर्गा, बेमेत्रा, मुंगेली, बलावदा बजार, इसके तरप पर आपके एक जामबी भी आया हुए है। मोंगरा बायराज पर यूजना यह आपका जो कहा है राजनान गाउम जीला में हैं ठीक है जी महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है तो इसको आपको याद रखना है अगला कौशन देखते हैं राइगड जो है राइगड जो सहर है किस नदिक किनारे बसा हुआ है आरपा तो रायगड जो है केलो नदी किनारे आपके बसा हुए ठीक है लुंडेक पहाडी लैलूंगा तहसिल रायगड से यहां से इसका उद्गम होता है और महादेव पाली जो ओडिशक महानदी में इसका विसर्चन हो जाती है ठीक है जिसको याद रखीएगा प्रवाद शेतर के बात करूँ तो रायगड में इसका फ्लो होता है सहाय का नदीक हो इसके तर्थी बसे ऑ dog और आपका जो जो राजार है इसके parecer समिवा प्रवाद शेहर आपके प्रमुक सहार रायगड हो जाएगा ठीक है तो रायगड जो तो यह सहार है इसी नदी किनारे आपका बस हुआ केलो नदी ठीक है केलो नदी परियोजना सुने होंगे जिसको सौरगी दिलिप से जुदे परियोजना भोलते हैं तो यह आपके राइगर जीले में किसी था ठीक है जी अगला कॉसन देखते हैं रेणुका नदी रेणुका नदी जो है छत्तिगर के कौन से जीला मिश्ती थे तो अभी बताएं मायने जो है आपका जो है सरगुजा जीले में आपका इस्तित्र ठीक है जी इसका जो है D आपसन यहाँ पे correct answer हो जाएगा अगला कॉशन देखते हैं चली अगला कॉशन देखते हैं आपनेर नदी कौन कौन सा आपनेर नदी मुस्का नदी पिपरिया नदी के त्रिमेडी संगम बे कौन सा नगर बसा है दंतेवाड़ा खैरागड बगीचा या तख़त पूरति इसका जो correct answer हो जागा खैरागड इसका correct answer हो जागा कौन कौन से नदी आवनेर नदी मुस्का नदी और पिपरिया नदी इन तीनों नदियों के संगम पे खैरागड जो साहर बसा हुआ है ठीक है तो यह जो खास करके जो जो महत्यपूर जो तीर थैस्सल जो है जो तीन नदियों के संगम पे जो बसे सहर को अपसर आपसे पूछा जाता है ठीक है जैसे आपका राजिम गर्याबंध है जो इसको छत्ती गड़ के प्रयाग बोलते हैं कौन से नदी किनारे बसा हुआ है ति आपका महा नदी सिवनात नदी और आपका जो है जो संधूर है ठीक है एक बार बता देता है यह क्यों से नदे नदी किनारे बसा हुआ है महा नदी सीवनात नदी और जोंक नदी इन तिनो नदी नदी पुशन देखते हैं, कांगेर नदी, मुन्गर नदी और बहार नदी मिलकर बस्तर का कौन से प्राकृतिक जल प्रपात बनाती है, जिसे प्राचिन काल में मुंगा प्रपात के नाम से भी इसको जाना जाता है, तीरत गड़ जल प्रपात, चर्रे मर्रे जल प्रपात, चित्र इसका l audiobook इसका 법न कर एक टांसर हो जागा तीरत गढड़ जल्प्रपात ठीक है जी कौनकौन से कांगेव नादी मुनगा नादी बाहार नादी मिलकर बस्तर का जोए प्राकृतिक जप्रपात बना दी किसे प्राथिनिकाल प्राकृति गढते की इसके प्राषिन नाम मुझगा यहाँ पर चितर पुड़े जल प्रपात यह prends है यहाँ पर साथ दहारा देवन प्रपात साथ आटर फाले हैं यहाँ 16 वालो संदर रखनों सपी खंग है in घ्थी setup रहा है चर्रे मर जयों राधा जो जैना यहीं इगे कंने में इससे को पधाध च्रातम कों से घिव ढहें को यह सब semen को सोथ सब्सक्राइब कर डरतमां में पोड़ सकते लगत साथि आलट पार्ट मैं ले zost को वहां से पूरा आपका जो है छत्ती गड़ की नदिया जितने भी वाटर फाल जल पर पात है पूरा आप से कबर हो जाएगा ठीक है जी चलिए ले नेस्ट पर्शन देख नागर द्रविड और बेसर सैली के उत्कृष्ट नमुना चिंगी तराई का जो सिव मंदिर कौन से ज पर जो जो एक मंदिर है या आपका जो है बस्तर में इस्तित है ठीक है और यह जो खालते नागर द्रविड और पैसर जो बेसर साइली के जो है उत्कृष्ट इसको जो है माना जाता है चलिए नेस्सकों देख चलिए अगला प्रसन दिखते है निम्ना लिखित में से निम् को इस्कृष्ट गलत हो जाता तो यहाँ पर जो बोला जा रहा है काए जल परपात है जो बस्तर जिले मिस्तित नहीं है तो चितरकूर्ट तीरदगर्ड गुप्तेशवार या मळवार सिसका रुपढक्ता अंसर हो जागा गुप्तेशवार जल परपात है शब्रिन दिख बना हुए है आपका जो है सुकमा जिला में इसतित है । इसको यादर किये गार उस्तित नहीं है तो या गुप्तीसर हो जा गậnने न किबस ara бес ठीक है चलिए नेस को अगला पॉसन लेखते हैं चती जड़ की आवसत जलवाईू क्या है आत्र होता है इसका सी आप्षन करेक्ट आंसर हो जाएगा तो चती जड़ की आवसत जलवाईू उस्ना आदर पकार की होती है इसको याद रखना है क्लाइमेट जलवाई चलिए अगला पॉसन देखते हैं लाल दो मत मिट्टी जो कौन से जीले में प्राप्त होती है जी कबीर धाम का वर्धा में कोरिया में बस्तर में या धंतरी में तिसका सी आपसन करेक्ट आंसर हो जाएगा तो लाल दो मत मिट्टी जो कौन से जीले में जल धारण चमता भी सबसे कम होती है मिट्टी जल के कमी के कारण पत्तर के समान ठोस या कठो नियां पे हो जाती है ठीक है जी, next question देखते हैं, चलिए आज का last question देखते हैं, छत्ती गड़ में सरवाधिक मिट्टी कौन सी पाई जाती है, लाल और पिली मिट्टी, काले मिट्टी, मटासी मिट्टी या कनहार मिट्टी, जिसका जो correct answer हो जाएगा, लाल पिली मिट्टी, लाल पिली मिट्टी को किस नाम जिस जानते हैं, हमारे local language में, जिसको मटासी मिट्टी के नाम से जानते हैं, ठीक है जी, लगभव 50-55% जो हमारे छत्ती गड़ में पाई जाती है, मतलब जो सबसे ज़्यादा यही मिट्टी पाई जाती है, ठीक है जिसमें धान, अलसी, तील, जुआर, मक, काटन प्रद्दी के पाई जाती है, इसमें चुना की प्रधानता होती, छत्ति गड़ में सरवाधी भाग में पाई जाने मारे मिट्टी है, ठीक है जिसको याद रखना है, घ्या जय को चलिए आज की से आप लोग को कैसे लागा से ज़रूर बताईगा, पहले बार आये तो चैन तक पहुंच पाया ठीक है जी तो मिलते हैं अगले पार्ट में बने रहीएगा चैनल को सब्सक्राइब पर करके रख लिए और बड़ी है जिस कांसर पुछा उसको कमेंट बाक्सम कमेंट करके बताईएगा ठीक है जी इसके बाद जैसे अभी छत्ती गड़ की अभ्यरन इतन भूरत नहीं है पूर जैसे हम डिटेल के साथ चतिज़ की जन जातिया पढ़े हैं चत्ती-गड़ की नदिया वाटर फाल पढ़ेए उसीतरह समय जहें चत्ती-गड़ की राश्ट्यू द्यान अभ्यरन को पढ़ा रहा हूं इसके पास जो नहां चत्ती-गड़ की मिटिया complete करा दूँगा जलवाई उजन गरना ये पूरा मैं cover करा दूँगा ठीक है जी मिलते हैं अगले पार्ट में आज का season यह तक रखते हैं थाइंक यू